दोस्तों नमस्कार आप सबको मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तों आज एस्ट्रोलोजी से संबंधित एक और महाधशा के बारे में आपको बताऊंगा वो महाधशा है दोस्तों बुद्र यानि की मरकरी की महाधशा दोस्तों बुद्र की महाधशा बहुत ही महत्वपून मानी जाती है जिस जातक के जनमकाल में बुद्र की महाधशा चल जाती है दोस्तों समझ लेना कि उसका भागय बदल गया है उसके पास ज्यान, बुद्धी, सफलता का अपार मौके सामने आते रहींगे दोस्तों यदि बुद्र अच्छे जगे जरमकुंडली में पोजीशन है तो समझ लेना धेश का सरवच्य पत तक ओव्यक्ती पहुंचेगा यदि बुद्ध सूर्य से प्रवाबित हो तो जातक को राज्य की और से समान प्राप्त होगा जातक देश विदेश में अपना वैपसाइट सला देगा नौकरी करता हो तो उन्नती हो जाएगी परीजन, संबंधी, सबसे प्यार मिलेगा खूब धन संपदा के विर्दी होगी जातक को नयने मित्र मिलेंगे जातक को खूब धन संपदा प्राप्त करने के मौके मिलेंगे जातक हमेशा नयने कारों को करकर सफलता अर्जित करेगा धोस्तों यदि बुद्ध कारक ग्रह होकर अपनी उच राशी, मूल त्रिकोन राशी, सोर राशी या मित्र राशी का होकर केंडर अर्थवा त्रिकोन में हो तो बुद्ध की दशा जातक के लिए बहुत आनंदायक रहेगी उसे अनेक प्रकार की भोक समागरी प्राप्त होगी उच वाहन, सुन्दर आवास, मूलेवान वस्तुए, आवोशन, जातक खरीड़ेगा और खूप प्रसिद्धी मिलेगी बुद्ध दशा के अंतिम चरण में यदी जातक के ब्रहस्पती और सूर्य शुब है, जब इनकी अंतरदशा चलेगी और बुद्ध यदी कुंडली में अच्छी जगे पोजिशन है, तो ये मान के चलिए कि वो जातक को अपने कारे छेतर में बहुत बड़े पद की और ल नएने विचार आएंगे, व्यग्यानिक छेतर में नएने अविश्कार करने के शमता उसमें उत्पन हो जाएगी, कई जठिल समस्याओं का समाधान वो निकाल लेगा, यहां तक की ऐसे समस्याओं का समाधान निकालेगा, जो आम आदमी नहीं निकाल पाएंगे, दोस्तों, यदि वुद्ध शुक्र से प्रभावित हो, तो जातक का ध्यान विलासिता की और अधिक रहेगा, अनीक सुंदर व्यक्ति उसकी आसपास घोमने लगेंगे, धन प्राप्ति की खूग मौके मिलेंगे, जातक का रुजान अचानक कृशी कारे और फार्म हाउस की जोर हो जाएगा, अचानक जातक के घर में धार्मिक कृत्ते भी शुरू होंगे, संतान के कारन उसे यश मिलेगा, ऐसे जातक को किसी विश्यवदाले में कुलपती, जज, यहां तक की गवर्नर, मंत्री तक बुद्ध पहुचा देता है, समाज में उसका मान सम्मान बरते जाता है, और जातक का जो वाचस्व होता है, दिन प्रति दिन दोस्तों बरते जाता है, वो नास्तिक होने के बाद भी वो अपनी आस्ता हर जगे रखता है, यदि दोस्तों बुद्ध अकारक होकर नीज राशिम है, कुछ समस्य अवश्य उत्पन होती है, जो की जातक आसा से जेल लेता है मोटे तौर पर दोस्तों बुद्ध की मादशा भागे में विशाल परिवर्थन लाती है विशेशकर जब बुद्ध मादशा के अंतिम चार वर्ष होते हैं और बुद्ध के साथ जो प्रत्यानता दशा चल रही है या जी दोनों ही अच्छे तरीके से कुंड वो व्यक्ति देश के सर्वोचे पद में या शिक्षा के सर्वोचे पद में वो आसीन होगा विपूल मातरा में धन समपदा सुअस्त लाग खुश्यां उसके आसपास होनेगी मान सम्मान खूप मातरा में उसको मिलेगी पतिस पदा में उसको कोई नहीं हरा सकता शात्रु उपर गनीश भगवान की विशेश कृपा रहेगी और अराम सपनी जिंदगी वो गुजारेगा धन्यवाद दोस्तों आने वाले वीडियो में मैं बुद्ध अशा के पार्ट सेकिंड को लिकर आऊँगा धन्यवाद दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करि करने पारेगा भारेगा धन्यवाद दोस्तों में माझा विवर उन्यवाद देखश्यूब आने विशेश में मैं माम और अराम सब्सक्राइब कर दोस्तों में मैं चैनल कुछएएब आएटों है गया लिएखवादी झाल